Hello everyone, welcome to Origin. आज के इस सेशन में हम करने वाले हैं हमारे इंग्लिश क्लास ट्वेल्थ का थर्ड चैप्टर Deep Water, जिसके ऑथर हैं विलियम ओ डोगलास। सो, सारी चीज़ें इस सेशन में भी सेम होने वाली है क्योंकि ये भी वीडियो है हमारे टारगेट 95 प्लस सीरीज का है। So at the end of the video आपको कोई सी भी नई चीज़ें करने की जरूरत नहीं है। जितनी चीज़ें मैं आप, आप इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ वो 95 प्लस के लिए सफिशियंट होने वाली है लिटरेचर के पोर्शन में। ग्रामर एंड राइटिंग सेक्शन हम बाद में करेंगे, अभी हम करने वाले हैं लिटरेचर सेक्शन जिसमें हम पढ़ेंगे Deep Water. एंड ये वीडियो देखने के बाद आपको सिर्फ एक काम करना है, आपको अपने बुक से ये स्टोरी रीड करनी है, that's it. सो एक बार फिर से हम देख लेते हैं वही चीजें क्या क्या। सेशन का ओवरव्यू जिसमें हम स्केच करेंगे, then story summary रखेंगे, then NCERT क्वेश्चंस होंगे, पीवाईक्यूज होंगे एंड लॉन्ग आंसर क्वेश्चंस होंगे। NCERT का ऑल क्वेश्चंस हम डील करेंगे, पीवाईक्यूज हम चेक करेंगे कितना हमको ये स्टोरी समझ में आया है, एंड लॉन्ग आंसर क्वेश्चंस हम डील करेंगे समरी टाइप के क्वेश्चंस आंसर करने के लिए। क्लियर? सो अब हम एक बार स्केच देख लेते हैं Deep Water चैप्टर का। इसमें कैरेक्टर्स हमारे कौन-कौन से हैं। सो जो फर्स्ट कैरेक्टर है वो है William Douglas, the author itself, जो इस स्टोरी के राइटर हैं, जो इस स्टोरी के ऑथर हैं, वो खुद इस स्टोरी में मेन कैरेक्टर है क्योंकि इन्होंने अपने रियल लाइफ इंसिडेंट के बारे में इस स्टोरी में बताया है। नेक्स्ट है फैट बॉय। फैट बॉय आपको आगे पता चलेगा एक मोटा लड़का है, एक बुली लड़का है जिसका इस स्टोरी में बहुत बड़ा रोल है एंड इसलिए ये उसका एक मेन कैरेक्टर हम मान सकते हैं। एंड थर्ड है swimming coach. Swimming coach means कौन हुए, जिसने, अ, जो ऑथर है डोगलास है, उनको स्विमिंग सिखाई। सो अब जब स्विमिंग कोच इस स्टोरी के मेन कैरेक्टर हैं, मतलब ये जो स्टोरी है हमारी वो क्या है, स्विमिंग से रिलेटेड कुछ है। सो अब हम एक बार छोटा सा ओवरव्यू देख लेते हैं इसमें हम क्या जानने वाले हैं। ये स्टोरी प्रॉपर बेस्ड है, कैसे एक छोटा सा बच्चा जिसे पानी से डर लगता था, जिसके साथ दो बार लाइफ में ऐसी इंसिडेंसेस हो गई हैं कि वो ऑलमोस्ट डूबते हुए, ऑलमोस्ट मरते मरते वो बचा हो, एंड किस तरीके से वो उस हालत के बाद वो एक बेहतरीन स्विमर बनता है। ये पूरा प्रोसेस आज की इस स्टोरी में हम पढ़ने वाले हैं। सो I know कि अब हम अच्छे से रेडी हैं इस स्टोरी की समरी के बारे में जानने के लिए, क्योंकि हमारे हर वीडियो का मोस्ट इंपॉर्टेंट सेशन होता है उसका समरी सेशन। सो अब आपका सारा ध्यान इस वीडियो पे, हम स्टार्ट करने वाले हैं इस स्टोरी का summary. Clear? So Deep Water by William O Douglas. जो ऑथर हैं वो बताते हैं कि तीन या चार साल की उम्र में उनके साथ एक ऐसा हादसा हुआ था जिसके कारण उनके अंदर जो है वो पानी का डर बैठ गया था। क्या हादसा हुआ था? वो अपने पापा के साथ समुद्र में, सी शोर में, समुद्र किनारे पे, सी बीच में तैरने गए थे, घूमने गए थे एंड वो खेलते खेलते उनके पापा का ध्यान रहा नहीं या उन्होंने शायद जानबूझकर उसे फ्री छोड़ दिया, वो समुद्र के थोड़ा अंदर चले गए एंड एक लहर आई और उनके साथ उन्हें खींच के ले गई थोड़ी देर के लिए एंड वो ऑलमोस्ट डूबने वाले थे, बट फिर उनके पापा ने उन्हें बचाया एंड वो डूबते डूबते बच गए। बट उस दिन के बाद से उनके अंदर जो है वो पानी का जो फियर है वो बढ़ने लगा। जब ऑथर नौ या दस साल के अराउंड के हुए, जब थोड़े बड़े हुए, तब उन्होंने फिर से डिसाइड किया कि उन्हें जो है वो स्विमिंग सीखना है। स्विमिंग सीखने के लिए उन्होंने अपने एरिया के पास के Y M C A swimming pool को सेलेक्ट किया, क्योंकि वो पूल ज्यादा गहरा भी नहीं था, टू टू थ्री फीट एक साइड में उसकी डेप्थ थी एंड अनदर साइड में हाईएस्ट जो उस पुल की गहराई थी वो थी नाइन फीट की। इसलिए उन्होंने वो सेलेक्ट किया और उनकी मम्मी भी उन्हें सजेस्ट की कि Y M C A swimming pool में तुम जाना और यकीमा रिवर में मत जाना क्योंकि वो बहुत तेज रिवर है एंड वहां तुम बह जाओगे, वो सेफ नहीं है। और इस चीज के बारे में उन्हें वो बार बार याद दिलाते रहती थी कि जाना है वाई एम सी ए पुल में ही, यकीमा रिवर में मत जाना। किस तरीके से याद दिलाती थी उन्हें, यकीमा रिवर में आए दिन होने वाले डूबने के इंसिडेंसेस के बारे में उन्हें वो सुनाया करती थी। सो, अब ऑथर क्या है, ऑलमोस्ट उन्होंने शुरू ही किया था स्विमिंग पूल जाना और वो डेली स्विमिंग पूल जाने लगे। उनको कुछ ही दिन हुए थे वो स्विमिंग पूल पे जाना पसंद करने लगे थे, पानी से थोड़ा शांत होने लगे थे एंड ज़्यादा उनके मन में डर बचा नहीं था कि उनके साथ एक काफ़ी ट्रेजिक इंसिडेंट हुआ, बहुत ही खतरनाक इंसिडेंट उनके साथ एक हुआ। होता यह है कि ऑथर जब स्विमिंग पूल में जल्दी पहुंच गए और वहां कोई आया नहीं था, तब वो खाली स्विमिंग पूल के किनारे में बैठे थे एंड सडनली एक मोटा बच्चा एक उनसे काफी बड़े एज का आता है और मस्ती के मूड में दौड़ते हुए आता है और उनको उठा के स्विमिंग पूल में फेंक देता है। अब ऑथर को तैरना तो आता नहीं है। जब ऑथर स्विमिंग पूल में जाते हैं तो वो डूबने लगते हैं। अब उनके अंदर वो डर आने लगता है पानी का, जो तीन चार साल की उम्र से उनके अंदर जो बैठा था जो डर, वो फिर से आने लगता है और वो डरने लगते हैं एंड उनको तैरना आता नहीं, वो धीरे धीरे डूबने लगते हैं और वो अपने माइंड में प्लान करते रहते हैं कि किस तरीके से मुझे ऊपर आना है। सो, अपनी बॉडी को ढीला छोड़ देते हैं एंड वो अपने आप को पानी के जो स्विमिंग पूल है उसके बॉटम में जाने का सोचते हैं एंड अपने माइंड में वो प्लान बनाते हैं कि जैसे ही मैं स्विमिंग पूल के बॉटम में पहुंचूंगा मैं अपने पैरों से इतना जोर का जंप लगाऊंगा कि मैं सरफेस में आके जंप कर लूं, ऐसा वो सोचते हैं एंड वो धीरे धीरे बॉटम में पहुंचते हैं। जैसे ही वो बॉटम में पहुंचे, उनका पैर, उनके पैरों ने सरफेस को जैसे ही टच किया, उन्होंने फोर्स लगाया, बट वो उतनी स्पीड से ऊपर नहीं जा पाए जितना उन्होंने सोचा था। वो धीरे धीरे ऊपर आने लगे एंड उनका प्लान ये फेल हो गया। अब वो सरफेस में आते हैं, पानी के सरफेस को मारने लगते हैं, अपना पैर ऊपर लाने का ट्राई करते हैं, बट उनके जो पैर है वो हैवी वेट के बराबर थे, अब वो ऊपर नहीं आ रहे थे। सो उन्होंने ये ट्राई भी छोड़ा, बट सारी चीजें उनको सडनली उनका जो हार्ट है वो काफी तेजी से बीट करने लगा, धीरे धीरे उनको उनके आंखों में अंधेरा छाने लगा था, बट उनके माइंड में उनका प्लान उनको याद था। उन्होंने फिर से एक बार अपनी बॉडी को नीचे जाने दिया एंड उन्होंने फिर से जंप किया, बट वो फिर से ऊपर नहीं आ पाए, ऊपर आ ही नहीं पाए वो। एंड अगेन वो एक बार सरफेस में आ गए पानी के एंड अब सारी चीजें उनको ब्लैक ब्लैक दिखने लगी। उन्होंने सारी ट्राई छोड़ दी। एक बार और उन्होंने ट्राई किया, जब वो धीरे से अपने आप को नीचे आते हुए देख रहे थे सारे तरफ, उन्होंने अपनी आंखें खोली, उन्हें सिर्फ येलो येलो पानी दिख रहा था। वो सरफेस पे पहुंचे, उन्होंने तीसरा अटेम्प्ट दिया और तीसरे बार भी वो जो है वो सरफेस पे नहीं आ पाए। एंड इस बार उनके सारे बॉडी पार्ट्स काम करने बंद हो गए थे, एक तरीके से उन्हें पैरालिसिस हो गया था एंड उनका बॉडी का कोई सा भी पार्ट काम नहीं कर रहा था, उनके स्टमक्स में, उनके लंग्स में पानी भरता जा रहा था। एंड अब उन्होंने सारे होप्स छोड़ दिए, उन्होंने कोई ट्राई नहीं की। एंड इसके बाद जो नेक्स्ट चीज उन्हें याद है वो ये था कि वो स्विमिंग पूल के किनारे पे अपने पेट के बल लेटे हुए हैं। इस इंसिडेंट के दिन रात को जो दो हमारे ऑथर हैं डोगला, डोगलास वो सो भी नहीं पाए। उनके अंदर एक बहुत ज्यादा डर बैठ गया था पानी का, सिर्फ इस इंसिडेंट की वजह से। उसके कोच ने उस बच्चे को बुला के डांटा भी कि ये क्या मस्ती थी, इसके चक्कर में इसकी जान भी जा सकती थी। बट उस दिन के बाद से ऑथर के अंदर बहुत ही ज़्यादा डर बैठ गया था एंड ऑथर के इस चीज़ की वजह से लाइफ में लॉस हुआ कि पानी के पास जाते हुए उन्हें पैनिक होने लगता था, वो पानी से डरने लगते थे एंड इस वजह से वो वाटर स्पोर्ट्स की कोई सी भी एक्टिविटीज़ नहीं कर पाते थे। समुद्र में जाना, सी बीच में जाना, बोटिंग करना या शिप में जाना या पानी के पास जाते उन्हें डर लगने लगता था। सो पानी से रिलेटेड जितनी फन एडवेंचरस जो कार्य होते हैं, जो हम वर्क्स करते हैं, जो स्पोर्ट्स होते हैं, वो सारी चीज़ें वो एंजॉय नहीं कर पाते थे। ये चीज़ें जब ऑथर के माइंड में आई तो उन्होंने सोचा मुझे एक बार फिर से स्विमिंग सीखनी है। अब इस बार उन्होंने स्विमिंग के लिए एक स्विमिंग कोच अपॉइंट किया, जिसके बारे में हमने अपने कैरेक्टर स्केच में बात की थी। होता यह है कि जब ऑथर स्विमिंग कोच से बात करते हैं तो वो स्विमिंग कोच एक प्रॉपर प्लान के साथ ऑथर को सिखाना स्टार्ट करते हैं। ऑथर को वो सबसे पहले एक रोप एक पुली से बांध देते हैं एंड उन्हें वो बोलते हैं कि एटलीस्ट तुम पानी में उतरो बस। तो उन्हें वो एक मंथ तक रस्सी से बांध के इस तरीके से पानी में उतरना सिखाते हैं, जिससे कि वो जो है वो वाटर के साथ थोड़े फैमिलियर हो, थोड़े उनका डर जो है वो शांत हो। ऐसा करते करते बहुत ही धीरे धीरे प्रोसेस में कभी रस्सी से बांधना एंड then one month बाद उनको अलग ट्रेनिंग देना, फिर और अलग ट्रेनिंग देना, फिर ब्रीस्ट स्ट्रोक, फिर बटरफ्लाई स्विमिंग, ये सारे चीजें उन्हें सिखाते सिखाते सात आठ महीनों बाद जो उन्हें जो कोच थे उनके, उन्होंने उनको कह दिया कि दोगलास अब तुम जो है वो प्रॉपर स्विमिंग स्विमर बन चुके हो। ये जब दोगलास ने सुना, जो हमारे ऑथर उन्होंने सुना, उन्हें यकीन नहीं हुआ। उन्होंने उन्होंने सोचा कि मैं तो इनके साथ हूं इसलिए मैं अच्छे से तैर पा रहा हूं, अब जब मैं पुल में अकेले आऊंगा तो मेरे अंदर का डर फिर से वापस आ जाएगा। ये चीज उन्होंने सोचा एंड इस बार वो अकेले गए पुल में, बट वो नहीं डरे। फिर भी उनको यकीन नहीं हुआ, वो चले गए लेक में। लेक में उन्होंने जंप मार दिया कि अब मैं तैर के रहूंगा। वो दो यार्ड जाने के बाद जब वो बीच में रुकते हैं और पानी के अंदर अपने सर को डालते हैं तो वो देखते हैं कि उनका डर थोड़ा-थोड़ा वापस आने लगा। बट इस बार वो काफी स्ट्रांग थे एंड वो डर ज्यादा देर नहीं टिक पाया। इस स्टोरी के एंड में ऑथर जो है वो प्रेसिडेंट रूजवेल्ट का एक कोटेशन कहते हैं, जिस कोटेशन में प्रेसिडेंट जो है वो कहते हैं कि all you need to fear is the fear itself. And इस तरीके से ये जो हमारी स्टोरी है वो एंड हो जाती है। बहुत ही मोटिवेटिंग, बहुत ही कॉन्फिडेंस वाली एक स्टोरी थी, किस तरीके से एक बच्चे जिसके एक बच्चे के अंदर डर बैठा हुआ था पानी का एंड किस प्रोसेस के थ्रू वो जो है स्विमर स्विमिंग का एक एक्सपर्ट बन गया। ये इस स्टोरी में हमने मेन सीख ली। मेन सीख एक और जो इस स्टोरी से हमें ये मिलती है कि slow and steady wins the race. धीरे धीरे अगर आप उस प्रोसेस पे जाएंगे सो वो प्रोसेस जो आपका वो क्लियर होगा ही होगा। एंड जो मेन जो इस जिस चीज के लिए इस स्टोरी को बनाया ही गया है वो तो प्रेसिडेंट रूजवेल्ट के कोटेशन में आता है, क्या all you need to fear is the fear itself.
अगर जो ऑथर है वो जिस पानी से डरते थे, अगर वो पानी के पास जाना ही बंद कर देते तो वो स्विमिंग एक्सपर्ट नहीं बन पाते, वो डरते डरते उनकी जिंदगी खत्म हो जाती। बट अगर आप फियर से ही, अ, अगर फिर से लड़ना शुरू कर दोगे तो वो फियर क्या है वो हट जाएगा। ये जो मेन सीख हमको इस स्टोरी से मिलती थी वो ये है। अब हम स्टार्ट करने वाले हैं हमारे जो, अ, इस वीडियो का जो लास्ट सेक्शन होता है क्वेश्चन प्रैक्टिस सेशन, जिसमें हम सबसे पहले डिस्कस करते हैं NCERT क्वेश्चन के बारे में। सो, चलिए हम NCERT क्वेश्चंस यहाँ पे देखते हैं क्या-क्या क्वेश्चंस आज हमें मिलते हैं। सो फर्स्ट क्वेश्चन हमारा है, what is the misadventure और shocking experience at YMCA pool that William Douglas speaks about. अब कौन सा इंसिडेंट था जब विलियम डोगलास स्विमिंग पूल में जल्दी जल्दी पहुंच गए थे, कोई और वहां पहुंचा नहीं था, तो वो स्विमिंग पूल के एक किनारे पे बैठे थे। एक मोटा बच्चा आता है, एक फैट बॉय, बुली बॉय आता है, वो उन्हें उठा के स्विमिंग पूल में फेंक देता है। स्विमिंग पूल में वो डूबने लगते हैं, वो अपने माइंड में प्लान करते हैं कि किस तरीके से वो नीचे जाएंगे और वो अपने पैरों से प्रेशर लगा के ऊपर आएंगे, बट वो उतनी तेजी से ऊपर नहीं आ पाते। तीन बार वो ये चीज ट्राई करते हैं बट फिर भी वो ऊपर नहीं आते। एंड इसके बाद की जो नेक्स्ट चीज उनको याद है वो ये होती है कि वो स्विमिंग पूल में के किनारे पे अपने पेट के बल लेट के बैठे थे। ये चीज उनके साथ वहां हुआ था। इस चीज को हमें इंग्लिश में लिख देना है एंड प्रॉपर हमारा आंसर यहाँ पे कंप्लीट हो जाता है। सो, आपको बस स्टोरी समझ में आना है, जितने नए क्वेश्चंस आएंगे सब आपसे डील, अ, सब आपसे इजीली बन जाएंगे। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, what were the series of emotions and fears that Douglas experienced when he was thrown into the pool? What plans did he make to come to the surface? अब यहाँ पे क्या है, यहाँ पे पूछा अगर पूछा गया कि क्या-क्या इमोशंस उनके अंदर आए और क्या-क्या फियर्स उनके अंदर आए जब उन्हें पूल में फेंका गया। और अब ये पूछा है कि क्या-क्या प्लान्स उन्होंने बनाए थे। तो इमोशंस उनके अंदर क्या-क्या आए थे, सबसे पहले उनके अंदर जो इमोशन आया था वो पैनिक का आया था। सेकंड जो इमोशन उनके अंदर आया था वो डर का इमोशन था। थर्ड जो आया था वो कॉन्फिडेंस का था कि हाँ मैं नीचे जाके जंप करूंगा। एंड then ये तीन इमोशंस उनके अंदर आए थे। अब उनको हमको डील में बता, डिटेल में बताना है कि उनकी प्लानिंग क्या-क्या थी। तो उनकी प्लानिंग हमको याद है कि उन्होंने सोचा कि जैसे ही मैं, अ, स्विमिंग पूल के बॉटम सरफेस में जाऊंगा, मैं अपने पैरों से बॉटम सरफेस पे प्रेशर लगाऊंगा और उन, उस प्रेशर के थ्रू मैं सरफेस में आके जंप कर जाऊंगा। मीन्स उस प्रेशर की वजह से मैं जंप करके मैं सरफेस में आ जाऊंगा। ये प्लान उन्होंने बनाया था। अब ये प्लान उन्होंने तीन बार ट्राई किया, तीनों बार वो फेल हो गए। That's it. ये चीज है। ये शॉर्ट आंसर क्वेश्चन है, इसमें हमको लंबे आंसर लिखने भी नहीं है। थर्टी टू फोर्टी क्वेश्चंस के आंसर लिखेंगे, बहुत अच्छे आंसर बन जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, how did the instructor turn Douglas into a swimmer? So अब यहाँ पे मैंने जो लाइन बोली थी slow and steady wins the race, ये आप यहाँ पे लाइन यहाँ पे लिख सकते हैं इस, इस क्वेश्चन में आंसर बताने के लिए। एंड इसका अच्छे से आंसर हम क्या लिखेंगे कि जो स्विमर है उसने सबसे पहले उन्हें रस्सी से बांधा, जो स्विमिंग कोच है उन्होंने डोगलास को रस्सी से बांध के एक महीने तक ट्रेनिंग दी सिर्फ पानी में उतर के रहने की, ताकि वो पानी से फ्रेंडली हो। एंड इसी तरीके से मंथली उन्होंने टारगेट्स उनके लिए सेट किए, वीकली टारगेट सेट, सेट किए, डेली टारगेट सेट किए, जिसको कवर करते हुए सेवन टू एट मंथ्स के अराउंड में फिर जो डोगलास है वो एक प्रॉपर स्विमर की तरह बन गया।
ये था जो स्विमिंग इंस्ट्रक्टर है, उन्होंने किस तरीके से डोगलास को ट्रेन किया। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, how did Douglas make sure that he conquered the old terror. अब यहाँ पे कैसे उन्होंने श्योर किया, जब डोगलास को विश्वास नहीं हुआ कि क्या मेरे डर, मेरा डर सच में खत्म हो गया है, वो सबसे पहले स्विमिंग पूल में अकेले गए, वहां वो नहीं डरे। दूसरी बार वो लेक में गए, वहां भी वो नहीं डरे। एंड then वो वार्म लेक में गए, उसे अक्रॉस उन्होंने क्लियर किया। उस टाइम उनको कॉन्फिडेंस आया कि हाँ अब मेरा जो ओल्ड टेरर है उसे मैंने विन कर लिया है, उसके पहले उसके ऊपर मैंने फतेह प्राप्त कर लिया है। एंड वो अब डर को बोलते हैं कि मुझे जितना डर आना है तुम डराओ, अब मैं नहीं डरने वाला। और यहाँ पे वो प्रेसिडेंट रूजवेल्ट का लाइन कोट करते हैं जिसे आप इस आंसर में लिख सकते हैं। वो क्या था? All you need to fear is the fear itself. Next question है हमारा, what lesson did Douglas learn when he got rid of his fear of water. अब ये तो वही हो गया, प्रेसिडेंट रूजवेल्ट का जो लाइन था वो यहाँ पे डोगलास ने कोट की, तो all you need to fear, all you need to fear is fear itself के बारे में अगर आप लिख देंगे, थोड़ा सा उसको एक्सप्लेन करते तो इसको प्रॉपर आंसर आपको बन जाएगा। सो ये क्वेश्चन मैं आपको होमवर्क के लिए दे रहा हूं, आपको इसमें करना कुछ नहीं है, बस जो लाइन है, जो कोटेशन है, all you need to fear itself, fear is fear itself को एक बार एक्सप्लेन कर देना है थर्टी टू फोर्टी वर्ड्स पे। कमेंट में आप इसका आंसर जरूर दीजिएगा, सारे कमेंट्स मैं पढ़ता हूं, आपने पिछले दो, पिछले दो वीडियोस में देखे ही होंगे। एंड अच्छे आंसर्स मैंने पिन भी किए हैं उसमें। एंड अगर कोई क्वेरी होगी तो आप कमेंट भी कीजिए, सारे कमेंट्स के रिप्लाई आपको मिलते ही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में हम चलते हैं। Okay, what factors made Douglas decide in favour of the YMCA pool. अब ये मैंने समरी में काफी अच्छे से डिस्कस किया था इस क्वेश्चन के बारे में कि क्या-क्या फैक्टर्स थे जिसकी वजह से डोगलास जो है उन्होंने वाईएमसीए पुल को ही सेलेक्ट किया। सबसे बड़ा फैक्टर था उनकी मम्मी ने उन्हें सजेस्ट किया था कि वाईएमसीए पुल में ही जाना, क्योंकि जो यकीमा रिवर था वो काफी ट्रेंचरस था। जो यकीमा रिवर था उसमें जो पानी है वो बहुत ही स्पीड से फ्लो होता था, इसलिए वहां जाना सेफ नहीं था। एंड जो वाईएमसीए पुल है वो यकीमा रिवर के कंपैरिजन में बहुत सेफ था, क्योंकि वहां स्विमिंग इंस्ट्रक्टर्स थे, स्विमिंग कोच थे, काफी लोग रहते थे। Second thing, two to three feet उसकी एक साइड में डेप्थ थी एंड हाईएस्ट उसकी जो गहराई थी वो थी नाइन फीट। इसलिए, अ, जो अपने डोगलास हैं उन्होंने वाईएमसीए पुल को सेलेक्ट किया, मेन रीजन था उसका सेफ होना। ओके, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, why did Douglas fail to come to the surface of the pool as he hoped to. अब इसमें रीजन क्या है कि साइंटिफिक रीजन देखे तो वाटर की वजह से वो जितना ऊपर आना चाहते थे उतना नहीं आ पाए थे। सेकंड थिंग था काफी पैनिक हो गया उनके अंदर, इसलिए उतना प्रेशर वो नहीं लगा पाए जितना उनके माइंड में चल रहा था। थर्ड थिंग जो थी, उनका बॉडी के जो पार्ट्स है वो अच्छे से काम करना बंद कर दिए थे वाटर की वजह से भी एंड पैनिक की वजह से भी, इसलिए वो उतने जंप के साथ ऊपर नहीं आ पाए जितना उन्होंने सोचा था। सो ये तीन रीजंस हमें वहां पे लिखने हैं। कौन कौन से? एक तो साइंटिफिक रीजन था जो, जो था वो वाटर का था, सेकंड था पैनिक, थर्ड जो था वो बॉडी पार्ट जो काम करने, एफिशिएंसी जो थी वो घट गई थी, क्योंकि उन्हें जो ब्रीदिंग का प्रॉब्लम हो रहा था, सांस लेते नहीं बन रहा था।
नेक्स्ट है mention any two long term consequences of the drowning incident, drowning incident of Douglas. First जो था वो था फियर, फियर की वजह से उनके पास कॉन्फिडेंस नहीं था, ये चीज हमको एक्सप्लेन कर देना है। एंड जो सेकंड इनका जो लॉस था, सेकंड लॉस यहाँ पे है वो, अ, एडवेंचरस एक्टिविटीज। दो एडवेंचरस एक्टिविटीज होती है जैसे कि वाटर स्पोर्ट्स होते हैं, जिसमें हो गया कायाकिंग हो गया, जिसमें हम कह सकते हैं बोट रेसिंग हो गई, एंड सर्फिंग हो गया, स्विमिंग, स्विमिंग हो गई, ये सारी चीजें वो नहीं कर पाते थे। ये जो दो लॉसेस थे, एंड थर्ड लॉस है और लाइफ टाइम का उनको फियर आ गया था, जो कि इस वाले पॉइंट पे हमने कवर कर दिया। सो ये जो दो पॉइंट्स है, क्वेश्चन में दो पॉइंट्स पे लिखा गया है, ये दो पॉइंट्स जो थे उनके लाइफ टाइम कॉन्सिक्वेंसेस थे, लॉन्ग टर्म कॉन्सिक्वेंसेस थे जो वाई एम सी ए पुल में उनके साथ इंसिडेंट हुआ था उसके। अब हम चलते हैं हमारे एन, अ, पीवाईक्यूज तो हमारे कंप्लीट हो गए यहाँ पे। ओके, ये हमारे पीवाईक्यूज थे। अब हम यहाँ पे करेंगे बोनस क्वेश्चन हमारा। देखिए इस चैप्टर से क्वेश्चन भी कम ही बनेंगे, कितने क्वेश्चंस बनेंगे, एक क्वेश्चन आपका बनेगा वाई एम सी ए पुल का इंसिडेंट, एंड एक क्वेश्चन आपका बनेगा कि किस तरीके से स्विमिंग इंस्ट्रक्टर ने उन्हें बताया, एंड थर्ड क्वेश्चन यहाँ पे उसके एंड के बारे में। ज्यादा क्वेश्चन इस चैप्टर से बनेंगे भी नहीं, एंड बहुत ही फ्यू टाइम्स इस चैप्टर से क्वेश्चन आया है, बट इंपॉर्टेंट चैप्टर है क्योंकि ऑल ऑफ अ सडन कभी भी इससे क्वेश्चंस आ सकते हैं, जैसे कि इस साल आए थे। Okay, Douglas has a near death experience in his childhood which has a negative, uh, as well as positive outcome. Justify the statement with evidences from the text. अब यहाँ पे क्या है, डोगलास जो है उनका एक नियर डेथ एक्सपीरियंस हुआ था चाइल्डहुड में। अब इसके निगेटिव कॉन्सिक्वेंसेस भी हमें बताने हैं एंड पॉजिटिव कॉन्सिक्वेंसेस भी हमें बताने हैं। सो, इसके बारे में हमने अच्छे से डिस्कस किया है आज के वीडियो में, अभी तक शायद आपको कोई होमवर्क नहीं मिला है। सो, ये वाला क्वेश्चन आपके लिए होमवर्क। इसमें आपको करना क्या है, इसमें आपको सिर्फ चार या पांच पॉइंट्स में कमेंट कर देना है कि, हम्म, क्या-क्या चीजें आपको यहाँ पे समझ में आई है इस स्टोरी के बारे में। सो दो पॉजिटिव एंड दो निगेटिव कॉन्सिक्वेंसेस आपको लिख के कमेंट कर देना है, जिसका आंसर बेस्ट होगा उसका कमेंट पिन होगा। सो आज के इस वीडियो में दो होमवर्क आपको मिल गए हैं, ये एंड जो मैंने पहले आपको दिया था। Last question, how did Douglas develop a fear of water. अब इसका आंसर जो है वो बहुत ही इजी है, बहुत इजी क्वेश्चन है ये, यही तो हमने इस पूरे चैप्टर में डिस्कस किया है। तो ये एक तरीके से इस पूरे चैप्टर का समरी वाला क्वेश्चन हो गया। क्या क्या, पहला चीज जो हमको यहाँ पे लिखना है वो हो गया जब वो थ्री टू फोर इयर्स के थे तो उनको जो सी बीच में जो उनके साथ एक्सपीरियंस हुआ, थ्री टू फोर इयर्स के थे जब डोगला, तो उनके साथ सी बीच में वो जैसा डूबे थे वो हमको एक्सप्लेन कर देना है। नेक्स्ट हमको यहाँ पे लिखना है वाई एम सी ए पुल के बारे में। अब वाई एम सी ए पुल में हमको लिखना है जो फैट बॉय था उन्होंने उसे कैसे फेंका था, एंड then उनकी जो जब वो डूब रहे थे तो उनके माइंड में प्लानिंग क्या-क्या चल रही थी।
प्लानिंग एंड थर्ड चीज, इसकी वजह से उनके अंदर जो बहुत ही गहरा फियर उनके माइंड में आ गया, क्योंकि उस रात वो सो भी नहीं पाए थे। ये भी चीज हमने डिस्कस की है इसमें। सो इस क्वेश्चन का आंसर ये चार या पांच पॉइंट्स अगर हम लिखेंगे तो इसका एक प्रॉपर आंसर हम कुक कर लेंगे। देखते हैं और कोई क्वेश्चन थोड़ी है। Bonus question, summary, all in one question यहाँ पे हमारा कंप्लीट हो गया। Thank you. Okay, so that was it for today video. काफी इंटरेस्टिंग स्टोरी थी एंड क्वेश्चन भी हमने काफी सारे किए एंड इससे एक्स्ट्रा आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है, सिर्फ आप एक बार अपना टेक्स्ट बुक रीड कर लीजिए। एमसीक्यू के जो क्वेश्चंस हैं, एक्सट्रैक्ट बेस्ड क्वेश्चंस जो हैं, अनसीन पैसेज जो हो गया, ये सारी चीजें के चीजों के जो क्वेश्चन प्रैक्टिस सेशंस हैं हम एग्जाम टाइम में जरूर लेंगे। आप बस इस चैनल से बने रहिए एंड uh, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye, thank you, take care, जय हिंद।